पिग्मी मर्मुसेट दुनिया की सबसे छोटी बंदर की परजाती है ये दक्सिन अमेरिका में पस्सिमी अमेजोन के जंगलों में पाये जाते हैं ये अधिकतर नदियों के किनारे वाले जंगलों में 20 मिटर से अधिक उचाय के पेडों पर पाये जाते हैं इनका वजन मात्र 100 ग्राम तक होता है और इनकी लंबाई सिर्फ 6 इंच तक होती है और इसकी पूच की लंबाई लगबक 9 इंच तक होती है चोटे जानवर होने की वज़े से ये खतरनाक नहीं है और बहुत ही क्यूट लगते हैं अगर आपने रियो और रियो टू मूवी देखी है तो आप इस चानवर को केसे भूल सकते हो ये वही चोर बंदर है जो लोगों की चीजे चुराते थे पर ये सब मूवी में ही होता है हकीकत में ऐसा नहीं होता है हालाकि बंदरों को दूसरों से चीजे चीनने में मज़ा आता है पर बंदर चोर नहीं होते पिग्मी मरमोसेट बंदरों को लोग पालते भी है इनकी कीमत लगबग 1000 डोलर से 4000 डोलर तक होती है इने पालना थोड़ा कठीन होता है जंगलों में ये जेसे रेते हैं और जेसा खाते हैं वैसे के वैसे ही इने घरों में रखना होता है नई तो ये बिमार होकर मर जाते हैं ये जुंडों में रेते हैं और एक जुंड में लगबग 15 बंदर तक होते हैं और इनके जुंडों में सिर्फ इनके परिवार के मेंबर होते हैं मादाय साल में दो बार दो दो बच्चे पेदा करती है जिनकी देखबाल पूरा जुंड मिलकर करता है इनकी आबादी में थोड़ी बहुत कमी आई है जिसका मुख्य कारण है इनके निवास इस्तानों में कमी पालने के लिए इनको लोग पकरते हैं जिससे जंगलों में ये कम होते जा रहे हैं कभी-कभी उंचे पेडों से गिर जाने के कारण भी ये मर जाते हैं इनके बालों का रंग भूरा, सुनेरा, स्लेटी और काला होता है ये पेडों की डालियों पर लगबग 5 मिटर दूर से भी कूद सकते हैं इनकी सबसे ज़्यादा आबादी ब्राजिल, पेरु, कोलंबिया और इक्वाडोर के वर्षावनों में हैं दूसरे बंदरों की तरह इनके पास नाखुन नहीं होते हैं इनके पास पंजे होते हैं जो इने पेडों पर चड़ने में मदद करते हैं ये अपनी गरदन को 180 डिगरी तक घुमा सकते हैं ये फूल, पत्ते और छोटे-मोटे कीडे मकोडे खाना पसंद करते हैं पर इनका मन पसंद खाना सेफ के पेड़ से निकलने वाला तरल पदार्त है ये बहुत ही सांती प्रिय बंदर है पर खत्रा मेसूस होने पर ये तरह-तरह की आवाजे निकालते हैं ये दिन के समय ही सक्री होते हैं और ये वहां सबसे ज़्यादा होते हैं जहां पर खाने की भरमार हो और सिकारियों से बच सके इसके सिकारी होते हैं अजगर, टायरा और एमेजोन में पाई जाने वाली सबी बिल्लियां यह प्रादेसिक जानवर है जिसका मतलब होता है कि जिस इलाके में ये रहते हैं वहाँ पर इन बंदरों का राज होता है कोई दूसरा जुन्ड इनके इलाके में नहीं आता नर और मादा जीवन बर संबोग करते हैं मतलब जब ये बूड़े होते हैं तब भी बच्चे पेदा करते हैं ये लगबग 20 साल तक जीते हैं बच्चे मा के पास खाना खाते हैं और लगबग शुरुवात के दो महीने तक अपनी पिता की बीट पर रहते हैं इसके अलावा और भी जो ये हरकते करते हैं वो एक सादानबंदर की तरह ही होती है पिग्मी मर्मोसेट के बारे में बस इतना ही वीडियो पसंद आया है तो प्लीज इसे लाइक करना न भूले और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सस्क्राइब नहीं किया है तो कर लीजे क्योंकि यहाँ पर आपको जानवरो और प्रकरती से जुड़ी हर जानकारी मिलेगी और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि एनिवल टीवी हिंदी से जुड़ी हुई हर नई नोटिफिकेस्टन आपको तुरंत प्राप्त हो हमारे चैनल पर जाकर देखे वहाँ पर जानवरों से जुड़े हुए बहुत सारे वीडियो हैं आपको उन्हें देखना चाहिए आपने इस वीडियो को एंड तक देखा इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद